Hi, this is Manish Sharma, welcome to my YouTube channel. So ये वीडियो में हम लोग एक इंट्राडे Strategy सीखने वाले हैं। काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव Strategy है अगर आपको इंट्राडे में ट्रेड करना है। और बेस्ट पार्ट ये कि स्टॉक सिलेक्शन भी ऑटोमेटिकली हो जाएगा। तो आप वीडियो ध्यान से देखना और पूरा देखना। एंड में मैं आपको टिप्स एंड ट्रिक्स भी बताऊंगा कि इस Strategy में आपको स्टॉप लॉस टारगेट कैसे फॉलो करना है। Market स्टार्ट होता है 9:15 को, नौ बज के तीस मिनट पर आपको एनएसई वेबसाइट ओपन करना है। आपको Market डेटा पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर ये ऑप्शन पे टिक करना है इक्विटी एंड एसएमई Market, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे ऐसा स्क्रीन खुल जाएगा। यहाँ पर आपको डाउन एरो प्रेस करना है। यहाँ पर आपको टॉप गेनर्स और टॉप लूजर्स आपको दिखना स्टार्ट हो जाएंगे। ये आपको स्क्रीन ओपन करना है 9:30 को, सुबह साढ़े नौ। अब ध्यान से सुनना Strategy क्या है। आपको सबसे पहले टॉप के तीन स्टॉक्स मार्क करने हैं, टॉप गेनर्स, ठीक है, वो आपको एक पेपर पे लिख लेना है। डाउन एरो प्रेस करके आपको टॉप के तीन लूजर्स मार्क करने हैं। वापस मैं रिपीट कर रहा हूं, टॉप के तीन गेनर्स मार्क करने हैं स्टॉक्स और टॉप के तीन लूजर्स मार्क करने हैं stocks. Top three gainer stocks, top three loser stocks, ये आप एक पेपर पे लिख लो, ठीक है, सुबह साढ़े नौ बजे। उसके बाद आपको क्या करना है, कोई भी स्टॉक अगर टॉप लूजर में आता है, एंट्री होता है उसका टॉप थ्री में, तो आपको तुरंत उसको क्या करना है, सेल करना है। तुरंत आप सेल करोगे तो उसमें आपको एक दो परसेंट रिटर्न बहुत फास्ट मिल जाएगा, जल्दी मिल जाएगा। अब फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, जैसे Maruti, Hero Moto, Bharti Airtel short है, ठीक है, आपको ये टॉप लूजर्स में दिखे सुबह साढ़े नौ बजे। उसके बाद लेट से दस बजे के आसपास अचानक आपको एच यू एल दिखने लगा टॉप लूजर में, तो एच यू एल सबसे पहले आप क्या कर दोगे, शॉर्ट कर दोगे। क्यों कर दोगे? क्योंकि वो अभी अभी टॉप थ्री लूजर्स में आया है। एच यू एल अभी अभी टॉप थ्री लूजर्स में आया है, इसलिए उसके गिरने के चांसेस काफी ज्यादा हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं। और तभी आप एग्जैक्टली अगर शॉर्ट करोगे, एक दो परसेंट आपको रिटर्न मिलने के चांसेस क्या हो जाते हैं, ज्यादा हो जाते हैं। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा किस तरीके से Strategy में ट्रेड करना है। अब मैं आपको टॉप गेनर्स भी समझा देता हूँ। लेट से सुबह साढ़े नौ बजे आपने ये स्क्रीन ओपन किया, आपको टॉप गेनर्स में दिखाई दिए Adani port, BPCL and Coal India. 9:45 को ये टॉप गेनर्स में सन फार्मा अचानक से आ गया, तो आप सबसे पहले जाके क्या करोगे, सन फार्मा बाय करोगे। क्यों बाय करेंगे हम लोग? क्योंकि ये तो अभी अभी टॉप गेनर्स में आया है, तो उसके बढ़ने के चांसेस, उसमें रिटर्न मिलने के चांसेस क्या हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं। ठीक, उसमें आपको एक दो परसेंट बहुत जल्दी मिल जाएगा, फास्ट मिल जाएगा। तो ये आपको फॉलो करना है, top three stocks gainers, top three stock losers. सुबह साढ़े नौ बजे आपको ये स्क्रीन ओपन करना है। वापस मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर क्लिक करना है Market इक्विटी एसएमई में, ये पेज खुलेगा। यहाँ पर आप डाउन कर सकते हो तो आपको सारे स्टॉक्स के लिस्ट दिख जाएंगे। यहाँ पर आपको nifty 50 स्टॉक ही रखना है, इसमें कोई भी चेंज नहीं करना है, ठीक है। nifty 50 स्टॉक में ही हम लोग ट्रेड करेंगे।
और ये Strategy आपको nifty फिफ्टी स्टॉक्स में ही करना है। Top three losers, top three gainers आप लिख लोगे बुक में सुबह साढ़े नौ बजे, ठीक है। उसके बाद कोई भी स्टॉक ऐड होता है टॉप लूजर्स में तो उसको सेल करना है, टॉप गेनर्स में अगर ऐड होता है तो उसको बाय करना है। अब इसमें स्टॉप लॉस एंड टारगेट हम लोग कैसे फॉलो करेंगे, तो ध्यान से सुनना आप। जैसे आपने बाय किया, स्टॉप लॉस आपका होगा one percent, one percent of the stock price. Let's say for example ICICI bank top losers में आया 945 को, ठीक है। सो आईसीआईसीआई बैंक का प्राइस है 400, 400 का 1% होता है चार रुपया, यानी आपका चार रुपये का स्टॉप लॉस हो गया। स्टॉक का जो भी प्राइस है उसका 1% आपका स्टॉप लॉस होगा और 2% आपका टारगेट होगा। सो यानी चार रुपये का आपका स्टॉप लॉस है तो टारगेट होगा आपका आठ रुपये का। 400 में अगर आपने शॉर्ट किया तो 392 के टारगेट के लिए आपको ट्रेड करना है, 404 आपका स्टॉप लॉस होगा। लेकिन ये Strategy में आपको टारगेट मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा है और बहुत जल्दी टारगेट आने के चांसेस ज़्यादा है, क्योंकि वो अभी अभी फ्रेश टॉप लूजर्स में या टॉप गेनर्स में आ रहा है स्टॉक। इसमें आपको थोड़ा सा एक्टिव रहना पड़ेगा, फास्ट रहना पड़ेगा स्क्रीन के सामने, और जितना हो सके जहाँ तक बार बार यहाँ पर रिफ्रेश बटन दिया, ये पेज को आप जितना रिफ्रेश करोगे उतना जल्दी आपके स्क्रीन पे स्टॉक यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो जाएगा, ठीक है। सो आपको रिफ्रेश करना है पेज, तीन मिनट में, हर दो मिनट में आप रिफ्रेश करते रहो। जो भी आपको स्टॉक नया दिखता है top three gainers top three losers में, उसमें आपको इस तरीके से ट्रेड लेना है। आई होप आपको Strategy क्लीन एंड क्लियर समझ में आई होगी। इसमें थोड़ा आपको एक्टिव होना पड़ेगा, स्क्रीन के सामने बैठना पड़ेगा। ये Strategy इंट्राडे ट्रेडर्स के लिए है। सो ये Strategy यूज जरूर करना और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे जरूर बताना कि Strategy आपको कैसा लगा, और ट्रेड्स लेने के बाद भी मुझे बताना कि क्या प्रॉफिट एंड लॉस बन रहा है। और ऐसे ही बहुत सारे लर्निंग वीडियोस मैं आपके लिए बनाते रहूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। जितने जल्दी सब्सक्राइबर बढ़ेंगे उतने जल्दी आपको और लर्निंग वीडियोस मिलते रहेंगे। तो सब्सक्राइबर बढ़ाते रहो और वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करते रहो एंड लाइक जरूर करना अगर आपको Strategy अच्छा लगा। Thanks lot for watching the video. See in the next video.